Hey guys, hi, this is Abhishek, master teacher of physics at Vedantu. कैसी चली बच्चों जिंदगी, कैसे हो मेरे शेरो शेरियो? Welcome to धमाकेदार सेशन। आज हम करने वाले हैं 5 गारंटीड क्वेश्चंस, या तो इनको कह दो शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चंस जो आप अपने Preboards में और बोर्ड एग्जामिनेशंस में एक्सपेक्ट कर सकते हो, है ना। इसको तो मैं बोल दूँगा भाई प्लस बोर्ड्स, ठीक है। अब देखो ये आने की गारंटी क्यों है सबसे ज्यादा, ये बताता हूं मैं आपको। हमने अब तक जो भी सेशंस किए हैं, जो भी सीरीज किए हैं, उनमें हमने टारगेट किया है 80 to 90% percentage of questions that comes in the board examinations. चाहे वो हमारा स्प्रिंटेक्स हो, चाहे हमारे मैराथन्स हो, चाहे हमारे वन शॉट्स हो, सुपर 30, सुपर 50, सुपर 100, ये सारे सीरीजेस हो, स्प्रिंटेक्स हो, इन सब जगहों पर हमने उन 90% परसेंटेज क्वेश्चन जो आते हैं उनको टारगेट किया हुआ है जो इजी टू मीडियम होते हैं, जो बोर्ड्स का एक्चुअल लेवल होता है। लेकिन आज मैं 5 सवाल ऐसे लाया हूं which actually cater to medium level, या तो आप कहोगे medium to hard level question. और आज का ये 5 सवाल Physics के हर चैप्टर से है, जो आप समझ, समझ सकते हो, लाइट है, ह्यूमन आई है, इलेक्ट्रिसिटी है, मैग्नेटिक इफेक्ट्स है। इन पांच, पांच, इन चार चैप्टर्स में आने वाले 5 सवालों के बारे में आज मैं बात करूँगा। और जैसा मैंने कहा, इनका लेवल जो है मीडियम टू हार्ड रहेगा। तो मेरे लिए these become the actual guaranteed questions, specially for your Preboards, क्योंकि Preboards का लेवल हमेशा थोड़ा मीडियम से हार्ड लेवल का होता है जो स्कूल्स में होता है। तो या तो आप सेम सवाल एक्सपेक्ट करो अपने बोर्ड, Preboards में, या तो इसके सिमिलर सवाल, ठीक है। और बोर्ड एग्जामिनेशंस में जो आपके थोड़े से medium to hard level questions आते हैं, जो होता है 5 से 10%, यानी कि पूरे पेपर में एक सवाल ऐसा निकल सकता है जो होता है थोड़ा सा हार्ड या थोड़ा सा डिफिकल्ट एक्चुअल में। मतलब, क्वेश्चन बीइंग हार्ड और डिफिकल्ट इज वेरी, uh, क्या कहते हैं, subjective from people to people. मेरे लिए जो हार्ड होगा वो आपके लिए शायद बहुत ज्यादा हार्ड होगा, जो मेरे लिए इजी होगा आपके लिए हार्ड होगा, जो आपके दोस्त के लिए इजी होगा आपके लिए हार्ड होगा। तो ऐसे हो सकता है वो चीज, है ना। तो that is absolutely fine. But in general जब एक टीचर के नजरिए से हम देखते हैं तो एक CBSE board examination paper 90% percentage questions, आ, क्या कहते हैं, इजी टू मीडियम लेवल के होते हैं। बस 10% सवाल जो है मीडियम टू हार्ड लेवल का होता है, यानी कि एक या दो सवाल मैक्स टू मैक्स। वो एक या दो सवाल मैं हर चैप्टर से आज करवा रहा हूं। रेडी हो फोड़ने के लिए? वीडियो सही लगे तो make sure to hit the like button, share this video, subscribe to the channel right now and turn on the notifications. और आपको ये भी बता दूँ कि इस पूरे सेशन का जो हमारा पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और thank you so much for helping me out to reach 10,000 subscribers in Vedantu 9 and 10 physics channel in a very short duration of time. Thank you so much. Now the journey becomes, begins to the silver play button. अभी इस चैनल पे मैंने शॉर्ट्स के थ्रू आपका इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिक इफेक्ट्स का चैप्टर कंप्लीट कर दिया है। अब मैं लाइट और ह्यूमन आई भी करवाने वाला हूं। Physics के सारे शॉर्ट 60 सेकंड में करवा रहा हूं। इनफैक्ट ओम्स लॉ का वीडियो 3 लाख व्यूज तक भी पहुँच चुका है। These are shorts only, मैंने उसमें कोई लॉन्ग वीडियो नहीं डाली है और डालूँगा भी नहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं <clears throat> पहले सवाल की तरफ, ठीक है। ध्यान से देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए, समझिए कि पहले सवाल को करते कैसे, ठीक है। Look into the question very carefully.
The diagram above is a schematic diagram of a household circuit. ठीक है, घर का डायग्राम है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि भाई मेन स्विच बॉक्स है, उस स्विच बॉक्स में से बहुत सारे वायर्स निकल रहे हैं और room number 1, room number 2, room number 3, room number 4 और रूम नंबर 5 में जा रहे हैं। ठीक है, okay. The house shown in the above diagram has 5 usable spaces. ठीक है, 5 यूजेबल रूम्स है where electrical connections are made. Electrical connection दिख रहा है, सब जगह वायरिंग वायरिंग गई हुई है। ठीक है, for this house the mains have a voltage of 220 volt. ठीक है, वोल्टेज जो हमारा है यहाँ पर वोल्टेज कितना है भाई, 220 वोल्ट का वोल्टेज है। And the net current coming from the mains is 22 ampere. और टोटल करंट जो निकलती है आपके मेन से, टोटल करंट हो जाता है 22 एम्पियर। भूलने का नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट। ठीक है, अब पहला सवाल क्या है? पहला सवाल पूछता है आपसे, what is the mode of connection to all the spaces in the house from the mains? यानी कि डायग्राम देखकर आपको समझना है कि कनेक्शन किस टाइप का है और किस टाइप के कनेक्शन हमने पड़े हुए हैं। दो, सीरीज, पैरेलल। तो डायग्राम देखकर आपको बताना है कि भाई कौन सा टाइप ऑफ कनेक्शन है। तो अगर आप इसको ध्यान से देखोगे आपको समझ में आएगा कि भाई देखो एक वायर जब आती है इस पॉइंट से देखो दो कनेक्शन निकल रहे हैं, यहां पे देखो दो कनेक्शन निकल रहे हैं, है ना। हर स्विच बॉक्स से आप देखोगे दो कनेक्शन निकल रहे हैं, दो कनेक्शन निकल रहे हैं और एक ही, एक ही मेन सप्लाई से बहुत सारे डबल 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 कनेक्शन निकल रहे हैं। जहां पर एक ही वायर से मल्टीपल कनेक्शंस निकल रहे हैं उसका जवाब क्या होता है आपको पता चल गया होगा कि भाई यहां पर आपका जवाब होना चाहिए पैरेलल कनेक्शन। ये पूरा का पूरा सर्किट भाई पैरेलल कनेक्शन का बना हुआ है। तो एक खत्म हो गया, ये डायग्राम देकर बचाना था आपको। ठीक है, अब बी की बात करते हैं। और बेटा I will definitely encourage you कि आप वीडियो को पॉज करके खुद इसको सॉल्व करना चाहो तो सारे सवालों को सॉल्व करना, उसके बाद फिर मैं जो जवाब दे रहा हूं उसको चेक करना। ठीक है, अब आगे, Spaces 5 and 4 have the same resistance and spaces 3 and 2 have respective resistances of 20 ohm and 30 ohm. Space 1 has a resistance double that of space 5. What is the net resistance for space 5? बताओ, आपको नेट रेजिस्टेंस निकालनी है पूरे सर्किट की by, uh, about 5, that is same thing. हमें ये बात समझ में आई कि भाई पांचों के पांचों स्पेसेस पैरेलल कनेक्टेड है, है ना। तो आप एक पैरेलल कनेक्शन बना दो पहले, ठीक है, सिंपल सा एक पैरेलल कनेक्शन बनाओ ताकि आपको कंफ्यूजन बिल्कुल भी ना रहे। ठीक है, क्या चल रहा है भाई यहाँ पर पाँच कनेक्शन बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ठीक है, बढ़िया। This is space number 1, this is space number 2, this is space number 3, space number 4, space number 5. Room number 1, room number 2, room number 3, room number 4, room number 5. खत्म हो गया। ठीक है, अब वैल्यूज किसकी दी गई है?
बोला गया है कि भाई स्पेस थ्री का रेजिस्टेंस ट्वेंटी ओम है, स्पेस टू का थर्टी ओम है, ठीक है। थ्री का ट्वेंटी ओम्स है तो आप लिखोगे ट्वेंटी, और टू का थर्टी है तो आपने लिख दिया थर्टी, ठीक है। टू का थर्टी है, थ्री का ट्वेंटी है, कूल। इसके ऊपर स्पेस फाइव एंड फोर का रेजिस्टेंस सेम है, कितना है नहीं पता, और स्पेस वन का जो रेजिस्टेंस है वो स्पेस फाइव का डबल है, है ना, स्पेस फाइव का डबल है स्पेस वन का, ठीक है। तो स्पेस फोर एंड फाइव अगर मान लो हम मान लेते हैं एक्स है अगर उसका रेजिस्टेंस, तो वन फाइव का डबल है तो टू एक्स हो जाएगा। क्लियर है ना, है ना। स्पेस टू का दिया हुआ है, स्पेस थ्री का दिया हुआ है, फोर और फाइव का रेजिस्टेंस सेम है, मान लेते हैं एक्स है वो, तो फोर और फाइव को एक्स एक्स लिख दिया। स्पेस नंबर वन का जो रेजिस्टेंस है वो पांच का डबल है, तो एक्स का डबल क्या होता है, टू एक्स, खत्म, ठीक है। अच्छा, अब हमें क्या निकालनी है, अब हमें ये, अगर हमने ये एक्स की वैल्यू निकाल दी तब हमें इसका टोटल रेजिस्टेंस मिल जाएगा, नेट रेजिस्टेंस मिल जाएगा अक्रॉस फाइव, है कि नहीं, मिल जाएगी ना, कि मतलब फाइव का जो रेजिस्टेंस है वो मिल जाएगा, एक्स मिल जाएगा हमें, बिल्कुल। ये कैसे निकालेंगे सर? अरे बहुत सिंपल, जैसा अभी आपने समझ लिया होगा अब तक कि सर ये तो सारे पैरेलल में है, पैरेलल कनेक्शन फॉर्मूला लिख देते हैं, one upon R P is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four plus one upon R five. Yes sir, ठीक है। आर वन की वैल्यू है टू एक्स, are to की वैल्यू है थर्टी, आर थ्री की वैल्यू है ट्वेंटी, आर फोर और आर फाइव की वैल्यू एक्स और एक्स है। लेकिन आर पी की वैल्यू क्या है? टोटल रेजिस्टेंस है कितना यहां पर, पता ही नहीं है ना। अगर टोटल रेजिस्टेंस का वैल्यू नहीं पता होगा तो यहां पर आपको एक्स मिलेगा वेरिएबल और आरपी वेरिएबल है, वैल्यू कैसे निकालोगे? एक ही इक्वेशन दो वेरिएबल की वैल्यू निकल नहीं सकते। तो पहले आपको क्या निकालना है, पहले आपको आरपी निकालना है। आरपी कैसे निकालोगे? अरे हमें टोटल वोल्टेज टोटल करंट दिया हुआ है, तो टोटल रेजिस्टेंस तो आरपी होता है, नहीं निकल सकता? निकल सकता है ना, वही तो बात है, वही तो समझना था, है ना। हमें पता है कि भाई V is equal to I R, इसमें R क्या है, V upon I, voltage दिया हुआ है दो सौ बीस, करंट दिया हुआ है बाईस, तो कितनी होगी दस ओम। आपका टोटल रेजिस्टेंस दस ओम है। डाल दो सीधा ये R यहां पे वन बाई टेन, तो कितना होगा वैल्यू? तो one by ten is equal to R one है टू एक्स, are to है थर्टी, आर थ्री है ट्वेंटी, और ये भी है one by x, one by x. बढ़िया, अब बस आपको सॉल्व करना है, तो सॉल्व कर लेते हैं फिर, है ना। चलो आ जाओ भाई। अब देखो यार मेरी मैथमेटिक्स बहुत वीक है, मैं जब इतने सारे डेसिमल में चीजें, फ्रैक्शन में चीजें होती है ना, मैं नहीं कर पाता, तो आप करो मेरे साथ। अब मैं गलत हो जाता हूँ मैं बता देना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलो भाई one by ten, one by ten अगर मैं यहां पर पकड़ूं, ये तो सही है ना, <laughs> नर्वस हो जाता हूँ भाई इतने हार्ड, मतलब मेरे लिए हार्ड है, सॉरी गाइस। ठीक है, तो वन बाई टू एक्स है यहाँ पर, ठीक है, प्लस वन बाई थर्टी है, प्लस वन बाई ट्वेंटी है, ये one by x plus one by x क्या बन जाएगा, one by x plus one by x, denominator same है तो टू बाई एक्स बन जाएगा। आई एम होपिंग कि यार मेरे जैसे बहुत सारे बच्चे हैं जो जब भी, अ, एल्जेब्रा आ जाता है आपके फ्रैक्शन वगैरह में, आप भी मेरी तरह कंफ्यूज होते हो। आई एम रियली होपिंग कि मैं ही इतना बड़ा बुड़बक नहीं हूँ। ठीक है, तो ये हो गया आपका। अब ये टू बाई एक्स और ये वन बाई टू एक्स को पहले सॉल्व करते हैं, बाकी सब तो नंबर्स में है ना, उसको साइड में रखते हैं। ठीक है, चलो इनको सॉल्व करते हैं पहले। तो one by, uh, one by two x और टू एक्स क्या बनेगा, अगर मैं एलसीएम निकालूंगा, इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करके निकालूंगा तो मेरा बन जाना चाहिए वैल्यू, मैं बताता हूँ देखो, x, uh, one by two x और टू बाई एक्स को साथ में लिख दो पहले, one by two x plus two by x plus one by thirty plus one by twenty, यही है ना सीन साथ में, यही है ना भाई, हाँ ठीक है। अब इनको साथ में सॉल्व करने के लिए क्या करोगे, मैं तो भाई देखो एलसीएम निकालता क्रॉस मल्टीप्लाई करके, तो x plus, uh, two into two x, x plus two into two x होता है फोर एक्स, तो एक्स प्लस हो गया आपका, uh, four x divided by two x into x, तो हो जाता है टू एक्स स्क्वायर। ये मेरा एलसीएम यहाँ पे इस साइड में बन गया। आप देखो, आप अपने तरीके से कर लेना एलसीएम, अगर आपको इससे इजी तरीका पता है, मेरे लिए हमेशा इजी तरीका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ही रहा है। ठीक है, तो ये हो गया one by ten is equal to, uh, five x divided by two x square plus one by thirty plus one by twenty, और अगर आप चाहो तो इस एक्स और स्क्वायर को काट भी दो, और ये जो वन बाई थर्टी और वन बाई ट्वेंटी है ना, इसको लेफ्ट हैंड साइड पर ला देते हैं वन बाई टेन के साथ। ठीक है, तो वन बाई टेन ये इधर जब आएगा तो बन जाएगा minus one by thirty minus one by twenty is equal to कितना हो गया भाई, फाइव बाई टू एक्स। सही है, तो अभी इस पूरे इक्वेशन में सिर्फ एक ही वेरिएबल है, वो एक्स है, आप, आपको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, which will be the net resistance across five, the fifth room ना, it will be the net resistance, क्योंकि भाई फाइव के अक्रॉस एक्स ही है रेजिस्टेंस। ठीक है, चलो अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये तो आपके लिए इजी होना चाहिए, है ना। इसका एलसीएम क्या आएगा हमको नहीं पता भाई, आप ही को निकालना है, इसके लिए मैं दोबारा क्रॉस मल्टीप्लाई करने वाला हूँ। तो नीचे आ जाएगी मेरी ten into thirty into twenty, और ऊपर क्या बनेगा मेरा, मेरा बनेगा यहाँ के लिए thirty into twenty six hundred minus ये बन जाएगा टू हंड्रेड, माइनस और ये बन जाएगा मेरा, आ, थ्री हंड्रेड। ठीक है, is equal to five by two x. तो मेरी वैल्यू कितनी आनी चाहिए यहाँ पर, six hundred minus two hundred minus three hundred, तो ये पाँच सौ ये से सौ बन गया, divided by ten into thirty into twenty is equal to five by two x. सही है, तो टेन टेन सा कट गया यहाँ पर, और ये टेन और ये जीरो भी कट गया, तो मेरा यहाँ पर ये टू भी आप यहाँ पे काट सकते हो क्योंकि डिनोमिनेटर में दोनों टेन हो गया यहाँ पर, करेक्ट। तो यहाँ पर मेरी वैल्यू कितनी बच जाती है, मेरी वैल्यू बच जाती है कुल मिलाकर five by x is equal to one divided by thirty बच गया, थ्री इंटू टेन थर्टी हो गया, ये बच जाता है मेरे लिए। ठीक है, अब मैं दोबारा अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करूं तो क्या बनेगा मेरा, x वहां चला जाएगा, so x will be equal to thirty into five one fifty ohms. तो ये मेरा जवाब आ जाता है x की वैल्यू का। ठीक है, so my resistance across fifth resistor becomes one fifty ohms. समझ रहे हो कि ये पांच मार्क का सवाल क्यों है, और ये मैंने क्यों बोला था शुरुआत में कि मीडियम टू हार्ड लेवल के क्वेश्चंस होने वाले हैं आपके Preboards में, बोर्ड एग्जामिनेशन में। सही बेटा, मजा आ गया, ठीक है। तो ये तो हो गया भाई, ये था इस पूरे सवाल का सबसे डिफिकल्ट पार्ट। इसके बाद तो चीजें इजी है। जैसे अब सब नेक्स्ट सवाल क्या है, what is the current in space 3। देखो स्पेस 3 में करंट निकालना है। स्पेस 3 यानी कि आपका ये जो थर्ड वाला पार्ट है, रजिस्टर है, वहां पर हमें करंट निकालना है। वो तो बहुत ईजी है, कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे बेटा बताओ जल्दी से, सोचो, दिमाग लगाओ। तो सी पार्ट के अगर आप देखोगे थोड़ा सा, करंट का फॉर्मूला आप ओम्स लॉ से निकालोगे तो बनता है वी अपॉन आर, सही है। और ये सारा का सारा पैरेलल कनेक्शन है, पैरेलल कनेक्शन में वोल्टेज सेम रहता है, सारे रेजिस्टर के अक्रॉस आपका पैरेलल कनेक्शन में वोल्टेज सेम रहता है। तो वोल्टेज, टोटल वोल्टेज कितना है, 220 वोल्ट। कितना है भाई, 220 वोल्ट का टोटल वोल्टेज है, है ना, दिया हुआ है ना भाई, देखो 220 वोल्ट का टोटल वोल्टेज है। और रेजिस्टेंस कितना है तीसरे पे, 30 ओम्स, तो 220 बाई 30 हो जाएगा, तो 0 0 कट गया, टू, अ, थर्टी है ना, नहीं नहीं 20 है, देखो 1 के अक्रॉस टू एक्स है, 2 के अक्रॉस 30 है, 3 के अक्रॉस 20 है, ठीक है, 20 है, 20। तो क्या वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर, 11 ampere should be the correct answer for C, ठीक है। अब इसके आगे जाकर अगर आपको अपने एग्जामिनर को इंप्रेस भी करना है ना, जो आपका साइन करने वाला है, आपने एक्स निकाल दिया 150 ओम्स, यानी कि पांचवें 150 ओम्स है, यहाँ पे लिखो 150, फोर, चौथा वाला भी 150 होगा, लिखो यहाँ पे 150। उसके बाद और इंप्रेस करना है तो पहले वाले का भी लिख दो टू एक्स, 150 इंटू टू हो गया तो 300 ओम्स। तो ऐसे अगर लिख दोगे तो आपके एग्जामिनर बोलेंगे पूछा भी नहीं था लेकिन बच्चे ने कर लिया, देखो, ठीक है, बढ़िया। चलो तीसरा पार्ट तो ईजी था। अब चौथे पार्ट पे आते हैं, क्या है भाई, what should be placed between the main connection and the rest of the house. What should be placed between the main connection and the rest of the house, मतलब इसके और इसके बीच में क्या रखना है हमें, क्या रखे हम कि the rest of the house electrical appliances to save them from accidental high electric current. हम ऐसा क्या जोड़े यहाँ पर इन दोनों के बीच में कि ये जो पूरा घर है वो सेफ रहे हाई इलेक्ट्रिक करंट की वजह से, ओवरलोडिंग की वजह से इन जनरल। क्या लगाना चाहिए भाई, है ना, सबको समझ में आ गया होगा, लगाना है हमें फ्यूज। मेन बॉक्स और आपके घर के बीच में फ्यूज लगा होता है ताकि फ्यूज अगर आपका घर अचानक से ज्यादा करंट खींच रहा है, आपका घर जल ना जाए because of overloading of current और ओवर हीटिंग ऑफ, uh, वायर्स। आपका फ्यूज लगा जाता है सामने ताकि पहले फ्यूज मेल्ट हो जाए और आपका सर्किट ब्रेक हो जाए between the main power supply and the house. तो क्या लगाना है, फ्यूज लगाना है। बोलो जोर से बल्ले बल्ले। पहला सवाल हमने कर लिया और क्या बेहतरीन सवाल था भाई, ऐसा सवाल जो 5 मार्क का, जिसको करने के लिए हमें 10 मिनट लगे, है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ये, ये टू बी वेरी ऑनेस्ट ये आज का सबसे हार्ड सवाल था, इसके बाद वाले सवाल आप कर लोगे आराम से, ठीक है। और आज हम पूरे Physics Ke Sawaal कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ मैग्नेटिक इफेक्ट्स के नहीं। तो अब आगे बढ़ते हैं, एक सवाल करते हैं इलेक्ट्रिसिटी का, है ना, ये सॉरी पिछला सवाल भी इलेक्ट्रिसिटी का था, ये भी हमारा इलेक्ट्रिसिटी का है। करते हैं इसको ट्राई, कोशिश करने करते हैं, ये तो ईजी ही होना चाहिए, it's, it does not look that difficult, और मेरे को लगता है कि आप कर लोगे इसको पहले वाले सवाल से बेहतर। तो वीडियो को पॉज करो, करने की कोशिश करो, फिर आ जाना, ठीक है। Find out the following in the electrical circuit.
गिवन बिलो क्या क्या निकालना है? Effective resistance of two eight ohm resistors in the combination. ठीक है, इस सर्किट को ध्यान से देखो, आपको दिख रहा होगा एक चार ओम का रेजिस्टर है जो सीरीज में कनेक्टेड है दो पैरेलल एट ओम रेजिस्टर से, और वापस से बैटरी कनेक्टेड है, बराबर। करंट यहाँ से निकल रही है, इसके थ्रू जा रही है, इस एमीटर के थ्रू जा रही है, मान लो करंट आई जा रही है, ठीक है, और बहते हुए यहाँ पहुँची। अब देखो दो पार्ट में बट गई करंट, दो वायर आ गए तो दो वायर में दो पार्ट्स में कट गया। तो इसको बात बोले तो कि भाई I got converted into I one I two, I divide हो गया I one I to में, ठीक है, और फिर I one I to जुड़कर दोबारा आपको आई दे देती है, वही आई बहते हुए इस एमीटर में आती है और वापस आपके इस बैटरी में घुस जाती है। तो करंट तो सॉर्टेड है, और जहाँ पर करंट डिवाइड हो जाता है, जहाँ पर करंट डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, वो हो जाता है आपका पैरेलल कनेक्शन, ठीक है, जहाँ करंट डिवाइड हो जाता है। इसके लिए हमारे प्यारे से बच्चों ने एक बहुत इंटरेस्टिंग शॉर्टकट निकाला था, अगर आपको याद रखना है तो वो होता है पीवी सिंधु, है ना। पीवी सिंधु जी को आप जानते होंगे, बहुत ही नामी बैडमिंटन प्लेयर है हमारे देश की, है ना। पीवी सिंधु से आप सीधा पीवीएसआई निकाल सकते हो, जिसमें यह कहा गया है, हमारा अभिषेक सर का शॉर्टकट है ये, कि अगर पैरेलल कनेक्शन है तो वोल्टेज कांस्टेंट होगा, जैसे पिछला सवाल था, और अगर सीरीज कनेक्शन है तो करंट कांस्टेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे पैरेलल पैरेलल कनेक्शन है ये दोनों, तो इसमें वोल्टेज कांस्टेंट होगा, करंट नहीं, करंट डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है, बढ़िया, समझ में आ गया। चलो अब हमें क्या निकालना है, effective resistance of two eight ohm resistance in this combination, इन दोनों का इफेक्टिव रेजिस्टेंस यानी कि टोटल रेजिस्टेंस निकालना है। अरे बहुत ईजी है ना, क्योंकि भाई इसका फॉर्मूला तो हमें पता ही है, one upon R P is equal to one upon R one. अगर मैं इसको आर वन मान लूँ, इस फोर को आर वन मान लूँ, इसको are to मान लूँ, और इसको अगर आर थ्री मान लूँ, तो ये हो जाएगा one upon R two plus one upon R three. क्या है ये वैल्यू भाई, one by eight plus one by eight. इसका भी शॉर्टकट मैंने बताया हुआ है आपको, जब भी आपको पैरेलल कनेक्शन में दो सेम रेजिस्टेंस होते हैं उसका जवाब हमेशा आधा आता है आपको। क्यों? क्योंकि one by eight plus one by eight क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर सेम है तो टू बाई एट बन जाएगी, टू बाई एट हो जाता है वन बाई फोर, तो रेसिप्रोकल करोगे इसका तो आरपी बन जाएगी फोर ओम्स। देख रहे हो, हमेशा जब भी पैरेलल कनेक्शन होगा, अगर मान लो यहाँ पर सिक्सटीन ओम्स होते तो क्या होता, one by sixteen plus one by sixteen, two by sixteen हो जाता, सिक्सटीन बाई टू आठ ओम आता। अगर यहाँ पे सौ सौ ओम होगा तो पचास ओम आएगा। अगर यहाँ पे एक मिलियन एक मिलियन ओम्स होगा तो यहाँ पर पाँच लाख पाँच लाख ओम आएगा, समझ रहे हो। तो यही याद रखना है कि जब भी दो रेजिस्टर सेम वैल्यू के होंगे आपकी वैल्यू आधी आएगी, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, पहला पार्ट तो कर लिया हमने, बताओ दूसरा part. Current flowing through the four ohm resistor, चार ओम के रेजिस्टर के थ्रू जो निकल रहा है करंट वो बताना है। अब चार ओम के थ्रू कौन सा करंट निकल रहा है, बैटरी का टोटल करंट निकल रहा है, तो अगर हम टोटल करंट बता देंगे तब भी तो वैल्यू आ जाएगी। अब टोटल करंट कैसे निकालेंगे? टोटल करंट निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होगा of course total voltage upon total resistance. अब टोटल वोल्टेज तो मेरे को पता है कितना है भाई, कितना दिया, आठ वोल्ट दिया हुआ है, लेकिन क्या मुझे टोटल रेजिस्टेंस पता है? नहीं, हमने सिर्फ इसका टोटल रेजिस्टेंस निकाला हुआ है जो आया था हमें चार ओम।
अब ये 4 ओम और वो 4 ओम सीरीज में कनेक्टेड है, है ना, तो आपको सीधा ऐड कर देना है, तो 4 ओम और वो 4 ओम 8 ओम बन जाएगा, तो हियर इट बिकम्स 8 ओम, है ना। तो मैं वो पार्ट यहां पर कर देता हूं कि total resistance is equal to R one plus R P जो आपने निकाला था अभी, पैरेलल कनेक्शन में जो आपने आरपी निकाला था, तो क्या हो जाएगा वो 4 प्लस 4 8 ओम्स, ताकि जब आप इस नोट्स को बाद में देखो टेलीग्राम ग्रुप में आप कंफ्यूज ना हो जाए कि ये सर ये आपने 8 कहां से लिखा रेजिस्टेंस के लिए, ठीक है। तो ये हो गया टोटल करंट निकालना है, टोटल वोल्टेज, टोटल रेजिस्टेंस, तो कितना हो गया टोटल करंट 1 एम्पियर। बहुत इजी सवाल, 1 एम्पियर आ गया आपको, ठीक है, ये भी हो गया भाई। तीसरा बताओ, potential difference across 4 ohm resistance, इस 4 ओम रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस बताइए। क्यों अलग से पूछ रहा है आपको ये? क्योंकि आपको लगेगा सर ये तो 8 वोल्ट ही होगा। नहीं, क्यों पूछ रहा है अलग से? क्योंकि ये सीरीज में कनेक्टेड है ना, तो उसमें वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। पीवी सिंधु में आप देखोगे करंट कांस्टेंट है सीरीज में, तो वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो एक इसके अक्रॉस का वोल्टेज अलग होगा, इसमें वोल्टेज अलग होगी। अब वोल्टेज कैसे निकालोगे? अरे बहुत सिंपल, आपको पता है कि voltage across R one resistor is equal to current across the R1 resistor into resistance of R1। कितना? V is equal to IR, Ohm's law formula. Current कितना है उसके अक्रॉस? भाई करंट है सर 1 एम्पियर, रेजिस्टेंस कितना है वहां पर? 4 ओम, हो गया 4 वोल्ट। बाकी 4 वोल्ट कहां जा रहा है सर? टोटल तो 8 वोल्ट है, बाकी 4 वोल्ट यहां पे जा रहा है, क्योंकि यहां पे भी तो 4 ओम है ना, 8 और 8 मिलके 4 ओम बन गए थे ना, तो वहां पे भी 4 ओम है, तो इसलिए वहां पे भी 4 वोल्ट जा रहा है, यहाँ पे 4 वोल्ट जा रहा है, बराबर 8 वोल्ट, खत्म। ठीक है, तीसरा भी हो गया। चौथा क्या पूछ रहा है? Power dissipated in 4 ohm resistor, इस 4 ओम रेजिस्टर में कितनी पावर निकल रही है? अरे और लड्डू सवाल, पावर का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, P1 is equal to V1 I1। तो जब हमें वोल्टेज ही मिल चुका है, करंट भी मिल चुका है, वो बोल रहा है पावर निकालो। P का फॉर्मूला है V into I, तो वोल्टेज कितना है यहाँ पर? 4 मिला हमें, और करंट कितना है? 4, तो वैल्यू कितनी आ गई? 16 वॉट की पावर है भाई, 16 वॉट का झटका लग रहा है। देखो कितने स्टेप बाय स्टेप कितने अच्छे तरीके से सवाल पूछ रहा है, और एक ही सवाल में कैसे वो हर एक चीज इलेक्ट्रिसिटी का पूछ रहा है आपसे। ओम्स लॉ भी पूछ रहा है आपको, रेजिस्टेंस भी पूछ रहा है, पावर भी पूछ रहा है। अब आगे क्या पूछा है? Difference in ammeter readings. Ammeter के बारे में समझते हो, कनेक्शन के बारे में समझते हो, वो भी पूछ रहा है। देखो कितना अच्छा सवाल है, 5 मार्क का बहुत ही बहुत ही अच्छा सवाल। आप ऐसे ही सवाल को एक्सपेक्ट करिए जो आ सकता है, ठीक है। So difference in ammeter readings if any, तो अगर क्या A1 और A2 में कोई एमीटर का रीडिंग अलग अलग होगा? एमीटर क्या मेजर करता है? एमीटर करंट मेजर करता है, सही है। A1 में कौन सी करंट दौड़ रही है? आई। A2 में कौन सी दौड़ रही है? आई। दोनों भाई मेन सर्किट से कनेक्टेड है, कोई भी रजिस्टर से कनेक्टेड नहीं है, तो दोनों में कोई डिफरेंस होगा? नहीं, दोनों में सेम करंट आई है। सो पांचवें का जवाब क्या है? No difference.
बोलो बल्ले बल्ले इसके साथ, है ना, बोलो बल्ले बल्ले। बढ़िया यार, फोड़ दिया आप लोगों ने तो। सेकंड सवाल भी आपने फोड़ दिया बच्चों, congratulations. Make sure to hit the like button right away, subscribe to the channel right now, share this video, ताकि भाई हर बच्चा जो अभी साइंस का एग्जामिनेशन देने जा रहा है उस बच्चे को इस सेशन के बारे में पता हो कि यार ऐसे पाँच सवाल भी बताए थे अभिषेक सर ने जो आ सकते हैं, है ना। चलो बहुत बढ़िया, अब आगे बढ़ते हैं। माइक में आवाज आ रही है ना? हाँ ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं तीसरे पॉइंट पे। तीसरा सवाल आपके सामने आ चुका है। अब जैसे देखा आपने, पहला दो सवाल इलेक्ट्रिसिटी का था, ये सवाल अब लाइट का आ रहा है। ऑफकोर्स सी बात है भाई, लाइट के बिना फिजिक्स तो अधूरी है, है कि नहीं। चलो अब देखते हैं कि लाइट का क्या जवाब है इसमें। इंटरेस्टिंग है, इजी सवाल है और मेरे को लगता है कि आप कर लोगे इसको आराम से। The image of an object form by a mirror, mirror है, पहली बात वो क्लियर करो भाई, मिरर है, इज रियल इन्वर्टेड, ठीक है, देखो रियल है, इन्वर्टेड है, तो क्लियर कर दो ये कौन सा मिरर होना चाहिए, कॉन्केव मिरर होना चाहिए, क्योंकि कॉन्केव मिरर ही रियल इन्वर्टेड इमेज बनाता है। तो मैं सबसे पहले यहां पे लिख दूंगा कि भाई ये तो कॉन्केव मिरर है, लिख दिया मैंने, कॉन्केव मिरर है, ठीक है। अब and is of magnification minus one, लो भाई पूरी कहानी यहीं पे क्लियर हो गई कि मैग्निफिकेशन माइनस वन है। मैग्निफिकेशन माइनस वन है, उसका मतलब क्या होता है? मैग्निफिकेशन माइनस वन का मतलब होता है, पहली बात माइनस का मतलब होता है कि वो रियल इमेज है जो सवाल में अलग से दिया भी हुआ है, आपको डिसाइफर करने की जरूरत नहीं है। लेकिन magnification m is equal to one है, उसका मतलब क्या होता है? उसका मतलब ये होता है कि भाई आपकी इमेज आपके ऑब्जेक्ट के सेम साइज पे बनी है, है ना। मैग्निफिकेशन वन का मतलब तभी होता है जब वो इमेज सेम साइज की बनती है। और इमेज सेम साइज की कब बनती है? कॉन्केव मिरर में। किस सिचुएशन में? कौन सा रे डायग्राम? तीसरे रे डायग्राम पे, है ना। याद चमक रहा है, चमक रहा है। ये अगर मान लो आपका कॉन्केव मिरर है, ये आपका पोल है, ये फोकस है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है। आपका ऑब्जेक्ट अगर सी पे होगा तब जाकर आपका जो इमेज है वो भी सी पे बनेगा सेम साइज का, तब जाके मैग्निफिकेशन वन होती है। तो that is the scenario, the object must be at C, image should also be at C. अब आप बाकी कहानी पढ़ो, क्या पूछ रहा है। If the image is a distance of 30 centimeter from the mirror, where is the object placed? Same place. Image distance is at minus 30 centimeter. Object distance should also be at minus 30 centimeter. अब ये माइनस क्यों लिया मैंने? क्योंकि क्योंकि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस इस मामले में दोनों नेगेटिव ही आएगी अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन। ठीक है, हो गया खत्म। दूसरा, find the position of the image of the object is now moved 20 centimeter towards the mirror. अब आया एक्चुअल न्यूमेरिकल। अब ये बोल रहा है आपको कि बबुआ करके दिखाओ, दम है तो करके दिखाओ, क्या करके दिखाना है? अगर ऑब्जेक्ट आपका रखा हुआ है 30 सेंटीमीटर पे, अब इसको मैं 20 सेंटीमीटर सामने की तरफ मूव कर रहा हूं, 20 सेंटीमीटर सामने की तरफ, मिरर की तरफ, है ना, टुवर्ड्स मिरर मूव कर रहा हूं। तो अब मेरा रियल पोजीशन क्या हुआ ऑब्जेक्ट का? 30 पे था, 20 मूव किया तो 10 बचा, है ना, 20 मूव किया कितना बच गया? 10 सेंटीमीटर, है ना। तो मेरा ऑब्जेक्ट कहाँ पे होना चाहिए? मेरा ऑब्जेक्ट यहाँ पे होना चाहिए समवेयर एट 10 सेंटीमीटर, क्योंकि अगर मेरा ऑब्जेक्ट सी पे है, इमेज भी सी पे है, तो सी का वैल्यू कितना होगा? सी भी 30 सेंटीमीटर पे होगा, करेक्ट है कि नहीं? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इमेज डिस्टेंस 30 है ना, सी भी 30 होगी फिर। और एफ कहाँ पे होगा? फोकल लेंथ कितनी होगी? सेंटर ऑफ कर्वेचर के आधे पे फोकस होता है, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर 30 पे है तो फोकस 15 पे होगा, ठीक है। तो फोकस कहाँ पे हुआ? 15 पे। अब मेरा ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है? 10 पे, यानी कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो फोकस के सामने रखा हुआ है। और जब भी आपका ऑब्जेक्ट फोकस के सामने रखा जाता है, वर्चुअल इमेज बनती है कॉनकेव मिरर में। सिक्स्थ रे डायग्राम का मैंने बताया हुआ है कि बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों को, है ना। सिक्स्थ रे डायग्राम का केस है यहाँ पर। तो आपका इमेज अब वर्चुअल बनेगा। अब सवाल में क्या पूछा है? कुछ बनाने के लिए पूछा है, सॉल्व करने के लिए पूछा है, क्या पूछा है? आ, देख ले, what is the nature of the image obtained? Virtual. Justify your answer with the help of ray diagram. अब बस रे डायग्राम बनाना है, न्यूमेरिकली सॉल्व नहीं करना आपको, ठीक है। तो अगर मैं इसको दोबारा रे डायग्राम बना लूं आपके बेनिफिट के लिए, तो यहां पर आपको पोल दिखेगा, फोकस दिखेगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर दिखेगा, ऑब्जेक्ट यहां पर है, तो ये मेरा रे गया ऐसे फोकस के थ्रू निकल गया। दूसरा रे सेंटर ऑफ कर्वेचर के थ्रू निकालूंगा तो फिर वो भी centre of curvature through retrace कर देगा, और एक रे अगर फोकस के थ्रू निकालूंगा तो वो पैरेलल बन जाएगा। तो अब देखोगे तीनों के तीनों रे इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं, कन्वर्जिंग भी नहीं है, तो तीनों रिफ्लेक्टेड रेस को, ये पहला रिफ्लेक्टेड रे, ये दूसरा रिफ्लेक्टेड रे और ये तीसरा रिफ्लेक्टेड रे, तीनों के तीनों यहां पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं मिरर के पीछे। तो आप देख सकते हो कि मिरर के पीछे बना है आपका इमेज, तो ये वर्चुअल इमेज हो जाता है। रे डायग्राम के थ्रू हमने प्रूव कर दिया, सिक्स्थ रे डायग्राम बेसिकली, है ना। 5 मार्क्स का अगेन एक बहुत इंटरेस्टिंग सवाल, आपको 1 मार्क यहां पे मिलेंगे, ठीक है, और आपको आ, आ, 2 मार्क मिलेंगे इसके लिए और 2 मार्क मिलेंगे इसके लिए। 5 मार्क का सवाल, बढ़िया। अब आगे बढ़ते हैं to the fourth question. But चौथे क्वेश्चन में आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि आप ऑलरेडी इतना अच्छा कर रहे हो बच्चों, है ना, और आज मेरे ख्याल से संडे है, today I would really love if in case you can spend 60 minutes of your, uh, you know time today to get a short scholarship for absolutely free. अगर आपको आगे जाके जेई कोचिंग या नीट की कोचिंग करनी होती है, अगर मैं आपसे पूछूं कि कितना होता है जेई और नीट के कोचिंग का फीस, तो आपको अंदाजा है? कभी सोचा है इस बारे में? I am pretty sure आप लोग जागरूक हो, आपको पता होगा इस बारे में, है ना। तो कम से कम 2 से 3 लाख का फीस पड़ता है।
Vedantu में पिछले साल 1200 से ज्यादा बच्चों का आईआईटी में सिलेक्शन हुआ था। ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि जेईई एडवांस क्लियर किया था, जेईई एडवांस से ज्यादा बच्चों ने क्लियर किया। हम हमेशा वो बताते हैं कि भाई जिन्होंने आईआईटी में क्वालिफाई कर लिया वो जा रहे हैं आईआईटी। और वैसे 1500 से ज्यादा बच्चों ने नीट में अपना सिलेक्शन किया था एम्स में। हमारे यहाँ पर ऑल इंडिया रैंक 21 भी आई थी प्योरली फ्रॉम ऑनलाइन। इस साल Vedantu both online and offline courses कर रहा है। ऑफलाइन हमारे टेस्ट सेंटर्स में, ऑनलाइन ऑफ कोर्स Vedantu के प्लेटफॉर्म पर। तो बेटा इन सारे कोर्सेस में for absolutely free of cost join करने के लिए आपके पास एक बहुत सुनहरा मौका, एमवीसैट। आप देख सकते हो mega Vedantu scholarship admission test is what mvsat is, और ये हो रहा है second December, third December, ninth and tenth December. और सेकेंड दिसंबर तो मेरे ख्याल से आपके हाथों से निकल चुका है। थर्ड दिसंबर को जो आज है वो आज आप लिख सकते हो ऑनलाइन, और अगर आप ऑफलाइन जाकर लिखना चाहते हो तो या तो आज या तो फिर नाइन्थ एंड टेंथ दिसंबर को जाकर लिख सकते हो। तो सर हम ऑफलाइन जाकर क्यों दे जब घर में बैठ के दे सकते हैं, इसका जवाब मैं आपको देता हूँ, डोंट वरी अबाउट इट। और कहाँ कहाँ पर मैं टेस्ट सेंटर से वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। So let me tell you कि ऑफलाइन जाकर देने का बेनिफिट क्या होगा और ऑनलाइन देने का। तो पहले मैं ऑनलाइन सारे बता देता हूँ आपको, ठीक है। ऑनलाइन या ऑफलाइन अगर आप देते हो हमारा टेस्ट तो आपको मिनिमम क्या क्या मिल जाता है, अप टू हंड्रेड परसेंटेज स्कॉलरशिप, ठीक है, हंड्रेड परसेंटेज स्कॉलरशिप आपको मिल जाएगी। और ये सारे डिटेल्स जो मैं वेब पेज के बारे में बताऊंगा एंड में, उसमें सारे डिटेल्स दिए जाएंगे, तो टेंशन मत लेना। अब आप देख सकते हो कि किन किन बच्चों को हंड्रेड परसेंटेज मिला था। तो you get hundred percentage assured scholarship, and the best about it point it is की गारंटीड स्कॉलरशिप है, यानी कि अगर आपने टेस्ट अटेम्प्ट कर लिया स्कॉलरशिप कुछ ना कुछ जरूर मिल जाएगा, ठीक है। तो अटेम्प्ट करो। तो सर सिलेबस में क्या है भाई, सिक्सटी मिनट्स का टेस्ट है, सिक्सटी मिनट्स का टेस्ट है, साठ मिनट का है, सिलेबस आपका टेंथ का है, और सारे के सारे ऑब्जेक्टिव सवाल हैं, यानी कि एमसीक्यूज हैं, and no negative marking, no negative marking at all, ठीक है। सिर्फ फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे और उसमें से बीस सवाल होंगे मैथ्स के, आपके सॉरी साइंस के, और बीस पच्चीस सवाल होंगे साइंस के, पांच सवाल होगा मेंटल एबिलिटी का। जाओ दे आओ, बस निकाल दो फोर्टी फाइव मिनट्स टू सिक्सटी मिनट्स एक दिन में, क्या जाता है यार। होता है ना, लॉटरी टिकट लेते हैं लोग इस अंदाजे में कि यार लॉटरी लग जाएगी तो लग जाएगी। यहां पर तो आपकी लॉटरी लगी हुई है, अश्योर्ड है ना कि मिलेगा मिलेगा कुछ ना कुछ, तो सब इंसान जाके लॉटरी नहीं लेते, तो वो लॉटरी है आपके लिए, जाओ ले लो। और जो भी बच्चे अच्छे स्कोर करते हैं उनको तो उतना ही अच्छा परसेंटेज मिलेगा। You also get a drone, mobile phone, sorry you know mobile, smart watches and much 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 more, telescopes, everything, ठीक है। उसके बाद you also win a fully paid funded space research program with ISRO space tutors.
Is that crazy, है ना? You also get a 3 month free subscription of the Vedantu Doubt app, which is the highlight. मेरे लिए सबसे बड़ा हाईलाइट है। क्यों है मेरे लिए सबसे बड़ा हाईलाइट ये? क्योंकि यार देखो सिंपल सी बात है, आपका बोर्ड एग्जामिनेशन करीब आ रहा है। 3 महीने के लिए अगर मान लो आपके पास एक ऐप हो जो 24/7 आपके डाउट्स क्लियर करे, क्योंकि इस टाइम पे सबसे ज्यादा डाउट्स होते हैं ना पढ़ाई के वक्त, अभी तो पढ़ना शुरू करोगे, तो अगर आपके पास एक डाउट ऐप हो जो क्लियर कर दे आपका डाउट 24/7 जब भी आप पढ़ रहे हो, कितनी अच्छी बात होगी। बस you also get an all India rank and performance report. क्यों? क्योंकि यार आप सिलेबस 10th का एग्जामिनेशन दे रहे हो और हजारों बच्चों ने ऑलरेडी रजिस्टर कर दिया है, लाखों बच्चों ने, तो फिर आप जब लिख रहे हो तो भाई रैंकिंग भी आ जाएगी आपकी। And the again the best part, scholarship test is absolutely free, online offline both. तो ये दोनों के लिए कॉमन है, ऑनलाइन दे रहे हो तो कॉमन है, ऑफलाइन दे रहे हो दोनों के लिए आपको ये चीज सारी चीजें मिल जाएंगी। ऑफलाइन जाकर देने वाले बच्चों को दो स्पेशल गिफ्ट्स हैं। पहला, जो भी आपका एमवीसैट में स्कॉलरशिप मिलेगा उसमें प्लस टेन परसेंटेज और बढ़ा दो, ठीक है। अगर आपने एमवीसैट लिखकर 90% स्कॉलरशिप कमा दिया है, प्लस टेन परसेंटेज हो जाएगा, सौ परसेंटेज स्कॉलरशिप मिल चुकी है आपको, पूरा कोर्स फ्री है। 45% आया तो 55 हो जाएगा, 75 तो 85 हो जाएगा, जितना भी आपका परसेंटेज है आपको 10% एडिशन मिल जाएगी। And apart from that, as soon as you reach the Vedantu study centre, test centre, आपको एक additional Vedantu mini study pack मिलेगा, uh, which will help you guys, you know, in a lot of ways in your studies. और let me tell you, ये सरप्राइज मैं बताने वाला हूँ कि स्टडी पैक में होगा क्या, ये नहीं बता रहा मैं, ठीक है। बढ़िया सॉर्टेड है। अब मैं बताता हूँ कि हमारे टेस्ट सेंटर्स कहाँ कहाँ पे हैं, ध्यान से देख लीजिए। So as you can see, Chennai में हमारे अन्ना नगर और वेलाचेरी में है, कोयम्बतूर में आरएसपुरम में है, मदुरई में चोकीकुलम में, तिरुचि में कैंटोनमेंट, हैदराबाद कुकटपल्ली, कोदपेट में है, विशाखापट्टनम द्वारका नगर और विजयवाड़ा बेंज सर्कल। ये सारे जगहों पर हमारे टेस्ट सेंटर्स है। आप सीधा, अगर आप इन शहरों में बिलोंग करते हो तो आप सीधा गूगल कर सकते हो, मैप में आपको हमारा मिल जाएगा टेस्ट सेंटर। साथ ही साथ you also have Janakpuri, south extension, Anand Vihar in Delhi, HSR layout in Bangalore, Shivaji Nagar, Pimpri Chinchwad in Pune, Dharampeth in Nagpur, Aurangabad CIDCO में है, पटियाला थापर में है, मुजफ्फरपुर मिदनपुरा में है, पौंडीचेरी तेंगाई तट में है, ठीक है। तो जाओ भाई रजिस्टर कर लो। रजिस्टर कैसे करना है, बहुत देर से यहाँ पर एक बहुत पट्टी चल रही है यहाँ पर, है ना। रजिस्ट्रेशन लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में है, पहला लिंक होगा, क्लिक करो, रजिस्टर करो, सिर्फ आपका नंबर मांगेगा, ओटीपी आ जाएगा, आप कर दो। Doesn't take much time. Cool, awesome bro. आ चुके हैं हम हमारे फोर्थ क्वेश्चन पर। फोर्थ क्वेश्चन भी बहुत इंटरेस्टिंग है और मेरे ख्याल से ये मैग्नेटिक इफेक्ट्स आ चुका है। हमने लाइट का कर लिया आ, और हमारे इलेक्ट्रिसिटी का कर लिया, अब मैग्नेटिक इफेक्ट्स की बारी है। ह्यूमन आएगा, ह्यूमन आई भी आएगा कुछ देर में, डरो मत। मैग्नेटिक इफेक्ट्स का काफी इंटरेस्टिंग सवाल और सबसे बेस्ट सवाल ये वाला है, इसके लिए हम वेट करेंगे, ठीक है। तीसरा वाला है, इसमें वेट करेंगे। पांचवें सवाल के लिए वेट करना बहुत इंटरेस्टिंग होगा, उसमें मैं आखिरी पार्ट जो आपको होमवर्क दे दूंगा, याद रखो। शुरू करते हैं। A current through a horizontal power line flows in the west to east direction, ठीक है। तो भाई ये हो गया आपका नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट और ये हो गया आपकी वायर, और वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन होगा करंट फ्लो हो रहा है।
सबसे पहले बात बच्चों याद रखना कि नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट लिखते वक्त मुझे भी गड़-, गड़बड़ाहट होती है, मैं भी गलती करता हूँ, लेकिन मैंने कैसे याद रखा हुआ है, मैंने बताया आपको कि भाई सबसे बड़ा स्कैम दुनिया का कि वेस्ट बंगाल वेस्ट में नहीं है, ईस्ट में है। वेस्ट बंगाल यहां पे आता है ना इंडिया के, वो ईस्ट, समझ लेना, ठीक है, बढ़िया। अब आगे, what is the direction of the magnetic field at a point directly above it and a point directly below it. तो इस पॉइंट मान लो, इस पॉइंट को अगर ए मान लो और इस पॉइंट को बी मान लो, तो वायर के ऊपर पॉइंट ए पे और वायर के नीचे पॉइंट बी पे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या है। सिंपल सा राइट हैंड थंब रूल का सवाल है, मेरे ख्याल से आप लोग आराम से कर सकते हो इसको। तो राइट हैंड उठाने का right hand thumb rule apply करना है। जिस डायरेक्शन में आपका करंट होगा उस डायरेक्शन में आपको अपना थंब रखना है। देखो थंब रख दिया मैंने, ठीक है। और जिस डायरेक्शन में आपकी उंगलियां घूमेंगी वही डायरेक्शन आपको देगा मैग्नेटिक फील्ड का। तो अगर आप देखोगे वायर के ऊपर, वायर के ऊपर पॉइंट ए से मेरे मैग्नेटिक फील्ड बाहर निकल रही है, है ना, मेरी उंगलियां ऐसे बाहर की तरफ मुड़ रही हैं। तो पॉइंट ए पे आप क्या बोलोगे, एट पॉइंट ए क्या बोलोगे आप, out of the page is the direction of the magnetic field. Out of the page, आप मेरे लिए आउट ऑफ द स्क्रीन है, आपके लिए आउट ऑफ द पेज होगी, क्योंकि ये डायग्राम अगर आप पेज पे बनाओगे तो आउट ऑफ द पेज आएगी। और वही पॉइंट बी पे अगर आप देखोगे, मेरी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस घूमकर अंदर को जा रही है, अंदर वायर के नीचे, तो पॉइंट बी क्या होगा, इनटू द पेज। बस खत्म, सॉर्टेड। तो पहला पार्ट तो कर लिया हमने, बहुत सिंपल सा सवाल। आगे क्या है, पहला हो गया। Name the rule used to determine it. सिर्फ नेम करना है, सिर्फ नेम करना है, लिखना नहीं है कि क्या है। The rule used here is right hand thumb rule. क्या है भाई, rule used here is right hand thumb rule, ठीक है। सिर्फ लिखना है, नाम एक्सप्लेन नहीं करना है, नेम पूछा है, बिल्कुल वक्त बर्बाद नहीं करना इन सब सवालों में। द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, अच्छा ओ सॉरी, ये तो पहला पार्ट हो गया, यहां पर सेकंड का दो पार्ट और है, सॉरी गाइस, ये सेकंड का राइट हैंड थंब रूल नहीं है, सॉरी। सेकंड का ए पार्ट क्या पहले पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, सेकंड का पहले ए पार्ट पढ़ लेते हैं, उसके बाद उसको सॉल्व करते हैं। हाँ क्या है भाई A part, the direction of force when a current carrying wire is placed in a strong magnetic field. तो डायरेक्शन ऑफ फोर्स पूछ रहा है, वो तो आपको पता ही है, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल होता है, ठीक है, तो उसमें क्लैरिटी है बिल्कुल। Magnetic field in a current carrying conductor, हाँ इसका जवाब होता है राइट हैंड थंब रूल, है ना, जो अभी हमने निकाला magnetic field in current carrying conductor, right hand thumb rule का थ्रू हम निकालते हैं। चलो ये हो गया, सेकंड हो गया। थर्ड इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आ गया अभी, is there a similar magnetic field produced around a thin beam of moving alpha particles? क्या पूछ रहा है आप सब, ये पूछ रहा है कि ऐस, क्या ऐसा एक मैग्नेटिक फील्ड तब भी बनता है जब एक अल्फा पार्टिकल मूव करता है?
अब सबसे पहले पता होना चाहिए कि अल्फा पार्टिकल क्या होता है। केमिस्ट्री में आपने बहुत बार सुना होगा अल्फा पार्टिकल, सुना है? तो जल्दी से मुझे बताओ पाँच सेकंड के अंदर कि भाई अल्फा पार्टिकल क्या होता है, क्या होता है अल्फा पार्टिकल? हम्म, ठीक है, मैं बता देता हूँ अल्फा पार्टिकल क्या होते हैं। अल्फा पार्टिकल्स होते हैं हीलियम टू पॉजिटिव आयन्स। ये होता है अल्फा पार्टिकल। क्या होता है alpha particle? Helium two positive ions. तो ये एक आयन है, है ना, मतलब ये एक चार्ज्ड एटम है, उसको हम आयन कहते हैं, या तो कैटायन कहते हैं या तो एनायन कहते हैं, है ना। तो चार्ज्ड एटम है ये, यानी कि एक चार्ज एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जा रही है। जैसे एक इलेक्ट्रॉन एक नेगेटिव चार्ज होती है, वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाती है, उसको हम करंट कहते हैं। तो यहाँ पर भी एक चार्ज हीलियम टू पॉजिटिव आयन एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जा रही है, तो इसको भी तो हम करंट ही कहेंगे, पॉजिटिव करंट करेंगे मे बी, बट इसको भी करंट कहेंगे ना। तो करंट अगर जा रही है तो वहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? होना चाहिए, है ना। So is there a similar magnetic field produced around a thin beam of moving alpha particle? Yes, for A. What about B? तो अब इसको लिखो कैसे? इसको ऐसा लिखना है कि alpha particle since they are helium two positive ions, their movement will cause current which will create magnetic field. ठीक है, अब बात करते हैं बी की। बी क्या है? न्यूट्रॉन्स। भाई न्यूट्रॉन तो नो नो हो गया। क्यों हो गया no? Because neutrons are neutral charges, they do not have any charge at all, इसलिए इसको न्यूट्रॉन कहते हैं। So when they move they do not produce any current, hence they do not produce any magnetic field either. Easy, समझ में आ गया? सुपर गाइस, कितना अच्छा सवाल था ना ये। ये सवाल बहुत कंफ्यूजिंग लगता है बच्चों को, जो हमने आखिरी वाला किया ना। So we have done with it as well. Moving to the last and the final question today. अगर, अगर अब तक आपने नहीं किया है लाइक तो बुरा मान जाऊँगा मैं guys, <laughs> please like the video. <laughs> आगे बढ़ते हैं। तो इसका जो ये आखिरी सवाल होगा ये आपको, आपके लिए होमवर्क होगा, जिसको आपको मुझे कमेंट्स में बताना है। बाकी पार्ट हम कर लेते हैं, बाकी पार्ट तो इजी आप कर लोगे आराम से। चलो आ जाओ, क्या है भाई? A student observes the below phenomena in the lab as a white light passes through a prism. Dispersion हो रहा है यहाँ पर, क्लियरली दिख रहा है, विबग्योर बना भी रहा है, वायलेट और रेड आ रही है बाहर, तो V I B G Y O R T, VIBGYOR बन भी रहा है, ठीक है। Uh, among many other colors, he observed the position of the two colors red and violet. Red and violet को उसने स्पेसिफिकली ऑब्जर्व किया क्योंकि अच्छे लग रहे थे देखने में। पहला सवाल क्या है? What is the phenomena called? Phenomena is called as dispersion. We already understood. What is the phenomena called? सिर्फ कॉल्ड नाम पूछे, सिर्फ नाम लिखना। Explain the reference to the diagram, which of the two lights mentioned above will have the higher wavelength. So red will have, red has higher wavelength, we all know that, है ना? Wavelength of red is the highest as compared to the Vibgyor concept. Uh, wavelength of red is higher than wavelength of violet color. ये क्या सिंबल है सर? इसको हम कहते हैं लैम्डा। क्या कहते हैं? लैम्ब लैम्डा कहते हैं, वेवलेंथ का सिंबल होता है वो, ठीक है। So wavelength of red colour is greater than wavelength of violet colour, because of which refraction of red colour would be, uh, less than refraction of violet colour, ठीक है। इस वजह से रेड देखो कम रिफ्रैक्ट करता है, वायलेट बहुत ज्यादा रिफ्रैक्ट करता है। कूल है, चलो। और ये भी लिख सकते हो आप कि क्योंकि वेवलेंथ का, रेड का वेवलेंथ ज्यादा है, उसकी स्पीड भी आपके वायलेट कलर से ज्यादा है, ठीक है। ये भी लिख सकते हो आप कि जिसकी स्पीड ज्यादा होगी उसकी रिफ्रैक्शन भी कम होगी, सेम चीज है वो। ये हो गया, ठीक है। What is the reason for the violet light to bend more than the red light? वो रीजन मैंने आपको बता दिया कि violet light has lesser wavelength as compared to red, because of which its speed also in the prism is lesser than of red, hence it refracts the most. खत्म। थर्ड क्वेश्चन तो मैंने बता दिया आपको, होमवर्क है, इजी सवाल, ठीक है बेटा। तो इसका जवाब मुझे कमेंट्स में चाहिए चाहिए, और भाई 100 कमेंट्स चाहिए मेरे को, जल्दी जल्दी भर डालो अभी के अभी, hit the like button right away. और आपको बताना मैं दोबारा याद दिला देता हूँ, एमबी सैट के लिए रजिस्टर जरूर कर लीजिएगा, और इस पूरे सेशन का पीडीएफ टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड भी कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है। Vedantu 9 and 10 physics channel को मत भूलिएगा, subscribe to that channel as well right away. चलो, और अगर मुझसे पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हो तो अभिषेक अंडरस्कोर वेदांतु मेरा इंस्टा आईडी भी है। Bye, we will take care. I wish you guys all the best for your pre board examinations, और मुझे पूरा यकीन है कि आप फोड़ कर आओगे, ठीक है। Peace people.